हेलो स्टूडेंट्स तो दोहे कबीर, रहीम और बिहारी लाल के दोहे जो हमने पढ़े और इसमें हमने प्रश्न अभ्यास हम कर रहे थे। आज हम भाषा की बात करेंगे। तो देखिए, नीचे दिए गए अधूरे दोहों की पंक्तियों को खोजकर उन्हें पूरा कीजिए। ये आपने यही पेंसिल से करना है बुक में ही। तो ये दोहों की पंक्तियाँ आपको पता होनी चाहिए। देखिए, साईं इतना दीजिए, जामे कुटुंब समाए। आगे की पंक्तियाँ, मैं भी भूखा ना रहूँ, मेरा साधु भी भूखा न जाए, है ना? तो मतलब इसका मतलब क्या है कि साईं हमें इतना देना मतलब हे ईश्वर, हमारे पास इतना हो कि जिसमें मेरा परिवार जो है वो भी समा जाए मतलब उसकी भी ज़रूरतें पूरी हो जाएँ। और यदि कोई मेरे पास आए, साधु कोई मेरे पास आता है तो वो भी मेरे घर से भूखा ना जाए। तो इतनी ईश्वर की कृपा हमारे ऊपर बनी रहे। रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोए, ये तो हमने पढ़ा है ना। सुनी अठी लहे लोग सब, बांटी न लहे कोई। तो रहीम जी कहते हैं, अपने मन के दुख को अपने मन में ही रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि सुनकर सब लोग सामने तो आपके हितैषी बनेंगे, लेकिन पीठ पीछे आपका मजाक उड़ाते हैं, हंसी उड़ाते हैं और लोगों में आपके दुख की चर्चा करते हैं, उसको कम नहीं करते। बोली एक अमोल है जो कोई बोले जानी, ये तराजू तोली के तब मुख बाहर आनी। तो जो बोली है, हमारे वचन है, वो बहुत अनमोल होते हैं, ठीक है? क्योंकि देखिए हमें सोच समझ कर, है ना, सोच समझ कर यानी तोल कर ही हमें अपनी ज़ुबान जो है, अपने शब्दों को बाहर निकालना चाहिए, ठीक है? तो इनको आप कैसे पूर्ण करेंगे, देखिए यहाँ पर पंक्तियाँ लिखी हुई हैं, तो इसको आप लिख लेंगे, ठीक है? देखिए पहले वाला था ना, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, फिर ये आप लिखेंगे मैं भी भूखा ना रहूँ, मैं साधु न भूखा जाए, ठीक है? अगला था रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोए, तो ये इसकी पंक्ति, अगली पंक्ति, सुनी अठी लहें लोग सब बांटी न लहें कोय, ठीक है? फिर ये ग का देखिए, ये भाषा की बात में से ये बोली एक अमोल है जो कोई बोले जानी, ही ये तराजू तौली के तब मुख बाहर आनी, ठीक है? तो ये तीसरा, तो ये पंक्तियाँ आप पूर्ण कर लें, स्पेलिंग गलत नहीं लिखें। अच्छा, दूसरा प्रश्न इसमें जो था, दूसरा प्रश्न इसमें है भाषा की बात में कि बोलचाल की क्षेत्रीय विशेषताओं के कारण शब्दों के उच्चारण में परिवर्तन होता है। बिल्कुल होता है। जैसे बिगड़ी शब्द बिगड़ी लिखा है, बिगड़ी बन जाता है, शैल का सैल हो जाता है। उच्चारण के परिवर्तन से वर्तनी भी बदल जाती है है ना? स्पेलिंग भी बदलेगी ना। पाठ पाठ में आए निम्नलिखित शब्दों के प्रचलित रूप लिखिए, ठीक है? तो ये देखो कौन कौन से दिए, तैसाई, पायन, गुण, को। तो इसके आपने क्या लिखने हैं? इसके आपने अर्थ लिखने हैं। देखो, तैसाई मतलब वैसा ही, पायन पैर, गुण गुण, को मतलब कोई, है ना? वो भाषा जगह जगह भाषा बदलती है तो उच्चारण में भी परिवर्तन आ जाता है है ना? जैसे कई श को स बोलते हैं, शलगम नहीं बोलेंगे, सलगम बोलेंगे, ऐसा होता है, ठीक है? अब नेक्स्ट है आपके जीवन मूल्य। सभी दोहे में हम किसी न किसी रूप में जीने का तरीका, सभी दोहे हमें किसी न किसी रूप में जीने का तरीका सिखाते हैं, बिल्कुल। मैंने कहा ना कि ये दोहे हमें जीने की कला सिखाते हैं, ये वास्तविकता पर वास्तविकता हमें बताते हैं, ठीक है? तो देखिए, आपको किस दोहे ने सर्वाधिक प्रभावित किया और क्यों? यह आपका अपना उत्तर है, किस दोहे ने आपको सर्वाधिक प्रभावित किया और क्यों किया? हमने, हमें अपने मन की व्यथा दूसरों को क्यों नहीं बतानी चाहिए? तो देखो, हमने पढ़ा ना, सच में नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि लोग क्या है, मजाक उड़ाते हैं, खुश होते हैं कि अच्छा है, इसको ये दुख हुआ, ये ऐसा करता था, कोई उस दुख को बांटता नहीं है तो बताकर फ़ायदा क्या, ठीक है? अच्छा, आपको किस दोहे ने सर्वाधिक प्रभावित किया है, है ना? ये तो आपका उत्तर हो सकता है, कोई भी दोहा हो सकता है जो आपको प्रभावित कर सकता है। देखिए, मुझे तो रहीम के इस दोहे ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है, जिसमें सज्जनों की तुलना मोतियों के माला से की गई है, और सच में यही दोहा सबसे अच्छा लगा, क्योंकि रूठे हुए सज्जन व्यक्ति को मनाने की बात इसलिए कही गई है क्योंकि सज्जन व्यक्तियों के सानिध्य से हमारा चतुर्दिक चतुर्दिक विकास होता है। वे हमारे जीवन को सही आयाम देने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। हमें अपनी समस्या, दूसरा जो है, हमें अपनी समस्या किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि वे हमारी समस्या सुनकर समाधान करने के बजाय हमारी समस्या का विज्ञापन कर देंगे और मन ही मन यह सोचकर खुश होंगे कि ठीक हुआ, इस समस्या से मैं पीड़ित नहीं हूँ।
ठीक है? तो अब हमारा जो है अंतिम प्रश्न ये कुछ करने के लिए है तो ये आप ही करेंगे कि कबीर तथा वृंद कवि के दोहों का कक्षा में अथवा प्रार्थना सभा में सस्वर वाचन। तो कक्षा में तो नहीं, अब आप घर में आप इसका गायन करें, ठीक है? कबीर के दोहों का ही गायन कर लें। संपत्ति के बिना विपत्ति में कोई सहायक नहीं होता, विषय पर कक्षा में चर्चा करें तो इसको आप घर में चर्चा करें, ठीक है? तो घर में आप अपने भाई बहनों से माता पिता से चर्चा कर सकते हैं, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम प्रश्न उत्तर करेंगे जो हमने नोटबुक में करने हैं। Till then bye and thank you.